नमस्कार, loksabha tv पर हमारे खास कार्यक्रम फैसले में आपका स्वागत है। मैं हूँ Manoj verma. न्याय का सबसे बड़ा सिद्धांत है भरोसा। भरोसा कायम रखने के लिए जरूरी है न्याय की चौखट से निकला हुआ एक सही फैसला, वो फैसला जो नजीर बन जाए, वो फैसला जो देश की तस्वीर बदल दे, वो फैसला जिसका सरोकार हमसे और आपसे हो। आज हम Supreme Court के एक ऐसे ही फैसले के साथ एक बार फिर से आपके साथ हैं।
न्यायालय हमेशा वही फैसला देता है जो सच्चा है।
मैं उसको आदर सम्मान करता हूँ।
Supreme Court के अंतिम फैसले को पूरे भारत की जनता विश्वास के साथ अडॉप्ट करती है।
बड़ा आदमी हो छोटा आदमी हो सबके लिए बराबर है कानून।
सबके लिए एक जैसे है।
इस कार्यक्रम में हम Supreme Court के हाल में घोषित किए गए एक अहम फैसले पर चर्चा करेंगे। सम्मानित जजों वाले सर्वोच्च न्यायालय की किसी बेंच के उस फैसले पर पैनलिस्ट के साथ चर्चा करेंगे जिसका सरोकार सीधा-सीधा आपसे जुड़ा हो। साथ ही हम इस बात को भी जानने की कोशिश करेंगे कि राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक पैमाने पर इस फैसले का क्या असर रहा है। आज हम बात करेंगे Supreme Court के एक अहम फैसले की, जिसमें court ने सर्च इंजन गूगल, याहू और माइक्रोसॉफ्ट को अपने वेबसाइट पर लिंग परीक्षण से जुड़े विज्ञापनों को ना रोक पाने के लिए जमकर फटकारा है। Court ने इन वेबसाइट को ऐसे विज्ञापन को तुरंत रोकने का आदेश दिया है। क्या है ये पूरा मामला, आइए हमारे सहयोगी अमरेंद्र गुप्ता की इस रिपोर्ट के जरिए जानते हैं।
Supreme Court ने एक बार फिर से लिंग परीक्षण के विज्ञापन न रोक पाने के लिए सर्च इंजन याहू, गूगल और माइक्रोसॉफ्ट को कड़ी फटकार लगाई है। Supreme Court ने यह फैसला डॉक्टर साबू मैथ्यू जॉर्ज की उस याचिका पर दिया है जिसमें याचिकाकर्ता ने court से गुहार लगाई थी कि इंटरनेट के जरिए लगातार सेक्स सिलेक्शन से संबंधित विज्ञापन दिए जा रहे हैं। इस तरह के कंटेंट को ब्लॉक किया जाए और इन विज्ञापनों पर तुरंत रोक लगाई जाए।
Supreme Court ने एक बार फिर सर्च इंजन गूगल, याहू और माइक्रोसॉफ्ट को अपनी वेबसाइट पर लिंग परीक्षण के विज्ञापन न रोक पाने के लिए फटकार लगाई है। सर्वोच्च अदालत ने बड़ी आबादी तक पहुँच रखने वाली इन वेबसाइट्स को ऐसे विज्ञापन तुरंत रोकने का आदेश दिया। Supreme Court ने नाराजगी जताते हुए कहा कि वे भारत के कानून का सम्मान नहीं कर रहे हैं, ये कानूनों का खुला उल्लंघन है।
जस्टिस दीपक मिश्रा और जस्टिस आर भानुमति की बेंच ने वेबसाइटों पर लिंग परीक्षण, टूल्स और क्लिनिक के विज्ञापन रोकने की साबू मैथ्यू जॉर्ज की याचिका पर सुनवाई के दौरान ये निर्देश दिए। Supreme Court ने अपने आदेश में कहा है कि सर्च इंजन याहू, गूगल और माइक्रोसॉफ्ट उन विज्ञापनों को तुरंत ब्लॉक करें जो pre conception and prenatal diagnostic technology act की धारा 22 का उल्लंघन करते हैं। इस एक्ट के तहत भ्रूण के लिंग परीक्षण की मनाही है। बेंच ने केंद्र सरकार से कहा है कि वो ऐसे विज्ञापनों को रोकने के बारे में तुरंत कोई रास्ता निकालें और उसके बाद court में मेमोरेंडम दाखिल कर बताएँ कि ऐसे विज्ञापनों को रोकने के लिए क्या कदम उठाए गए हैं। court ने कहा है कि सर्च इंजन याहू, गूगल और माइक्रोसॉफ्ट स्पष्ट तौर पर भारतीय कानून का उल्लंघन कर रहे हैं और इन विज्ञापनों पर रोक लगाने को लेकर टाल मटोल का रवैया अपना रहे हैं। court ने सख्ती दिखाते हुए कहा है कि ये स्वीकार्य नहीं है और इस पर लगाम लगाने की जरूरत है। ये सर्च इंजन वेबसाइटों पर ऐसा कुछ नहीं डाल सकते जो देश के कानून के खिलाफ है। court ने कहा कि केंद्र बताए कि सर्च इंजनों पर भ्रूण के लिंग का पता लगाने के परीक्षणों से संबंधित विज्ञापनों पर लगाम लगाने के लिए क्या कदम उठाने चाहिए और कैसे उठाए जाने चाहिए। तीनों कंपनियों के वकीलों ने दलील दी कि वे इन विज्ञापनों पर पूरी तरह रोक नहीं लगा सकते, लेकिन जैसे ही कोई विज्ञापन आता है तो उसे ब्लॉक कर दिया जाता है। इस पर court ने कहा कि वे ये कहकर नहीं बच सकते कि वे मध्यवर्तीय संस्थाएँ हैं और यहाँ के कानून उल्लंघन होने पर कुछ नहीं कर सकते। अदालत ने केंद्र को निर्देश दिया कि बैठक बुलाई जाए और याचिकाकर्ता डॉक्टर साबू मैथ्यू जॉर्ज को इसमें भाग लेने की इजाजत दी जाए। जॉर्ज ने देश में बच्चियों की घटती संख्या के मद्देनजर एक जनहित याचिका दाखिल कर इस मामले में अदालत के हस्तक्षेप की मांग की थी। आपको बता दें कि इस साल की शुरुआत में court ने इन सर्च इंजनों को अपनी भारतीय वेबसाइट पर लिंग परीक्षण से संबंधित सभी विज्ञापनों को रोकने के निर्देश दिए थे।
बहरहाल Supreme Court ने ऐसे विज्ञापनों को तुरंत रोकने के लिए एक ओर जहाँ सर्च इंजनों को कड़ी फटकार लगाई है, वहीं दूसरी ओर केंद्र सरकार को भी कहा है कि वो ऐसे विज्ञापनों को रोकने के बारे में जल्द ही कोई रास्ता निकालें। इतना ही नहीं, court ने सरकार से ये भी कहा है कि ऐसे विज्ञापनों को रोकने के लिए क्या कदम उठाए गए हैं, इसके बारे में भी court में मेमोरेंडम दाखिल कर बताया जाए। अमरेंद्र गुप्ता, loksabha tv.
आपने अमरेंद्र जी की रिपोर्ट देखी। हमारे खास एक्सपर्ट विस्तार से Supreme Court के इस फैसले पर चर्चा करेंगे और इस मामले के जरूरी तथ्यों को उजागर करने की भी कोशिश करेंगे। आपको यह भी बताएँगे कि इस मुकदमे में क्या कानूनी सवाल थे, इस केस पर न्यायालय में आए सभी पक्षों की क्या दलील थी और Supreme Court ने इस मामले में क्या फैसला दिया और क्यों। हम अपने एक्सपर्ट से यह भी जानने की कोशिश करेंगे कि Supreme Court ने यह फैसला किस आधार पर दिया।
इस केस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ कानून के जानकारों का एक पैनल भी मौजूद है। हमारे साथ मौजूद हैं cyber expert Pawan Duggal, supreme court के अधिवक्ता और मेरे नामराशि Manoj Verma, साथ ही पत्रकार ज्योत्सना सिंह। मनोज जी, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहता हूं, Supreme Court का ये जो फैसला है इसे आप कैसे देखते हैं और ये फटकार लगाने की सर्च इंजन गूगल याहू को नौबत क्यों आई?
जी। जी। ऐसा है कि ये जो पीआईएल था ये 2008 में फाइल किया गया था और इसमें आंतरिक आदेश court ने जो है 28 जनवरी 2015 को दिया था कि ये कोई भी ऐड जो है गूगल, याहू और माइक्रोसॉफ्ट जो है इस सेक्स डिटर्मिनेशन से कोई भी ऐड अपने यहाँ पब्लिश ना करे या ना चलाएं उस पर अपने वेबसाइट पे। लेकिन उसके बावजूद इन लोगों ने लगातार जारी जारी अपना उस ऐड जो है उनके आते रहें और जो वेबसाइट जो इससे रिलेटेड वेबसाइट थे वो भी शो होते रहें कि ये वेबसाइट जो है इस तरह के जो सेक्स डिटर्मिनेशन करते हैं करते थे उनकी जो कंपनियां बना रखी हैं उन लोगों ने, वो अपना वेबसाइट के थ्रू पब्लिश वो इंडेक्स में आता रहा गूगल के और माइक्रोसॉफ्ट के। तो इसी पर Supreme Court ने दोबारा संज्ञान लेते हुए 5 जुलाई 2016 को इन तीनों कंपनियों को फटकार लगाई कि आप हमारे आंतरिक आदेश का खुला उल्लंघन कर रहे हैं जो आपको नहीं करना चाहिए था। और इन कंपनियों ने यह असमर्थता जाहिर की कि हम मध्यवर हमारे मध्यवर्तीय जो संस्थाएं हैं वो अपना ऐड दे देती हैं और अपने वेबसाइट पब्लिश कर देती है। उस ग्राउंड पे उन्होंने कहा कि अब डिफेंस लिया कि हमारा हम उसको रोक नहीं पाते हैं।
जी।
इसलिए उन्होंने Supreme Court ने कहा नहीं कोई भी हो या आपके डायरेक्ट ऐड देने वाले हों या आप पे आपके मध्यवर्ती हों, दोनों तरह के वेबसाइट्स पे आपको रोक लगानी होगी, लगाम लगानी होगी, चाहे कुछ भी हो जाए। और अटॉर्नी जनरल सॉलिसिटर जनरल को ये आदेश दिया कि आप अधिकारियों, एक्सपर्ट अधिकारियों, इन तीनों कंपनियों के एक्सपर्ट अधिकारियों के साथ बैठक करें और अपने भारत सरकार के एक्सपर्ट अधिकारी, IT के एक्सपर्ट अधिकारियों के साथ, और इस पे बैठक करके एक सॉल्यूशन निकालें कि इस तरह के वेबसाइट्स को ब्लॉक किया जाए और लगाम लगाया जाए विद इन टेन डेज, ये कहा है।
पवन दुग्गल जी, ये गूगल याहू जैसे जो विवाद उठते रहे हैं और इस मामले में Supreme Court ने जो फटकार इनकी लगाई है, इसे आप कैसे देख रहे
देखिए, मुझे लगता है उच्चतम न्यायालय ने जो फिलहाल फटकार लगाई है केवल पुनः से दोहराया है जो कानून के प्रावधान है। भारतवर्ष में न केवल ये स्पेसिफिक लॉ है बल्कि साथ ही साथ जितने भी ये सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, याहू, ये तमाम सारे एक और नए कानून के तहत आते हैं जिसे हम भारत का सूचना प्रौद्योगिकी कानून कहते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट सन 2000।
हैं? जी।
उसमें हमने धारा दो में इंटरमीडियरी को परिभाषित किया है और बहुत विशाल स्तरों में और भाषाओं में इसको परिभाषित किया गया है कि हर वो सर्विस प्रोवाइडर जो विभिन्न प्रकार की सेवाएँ प्रदान करता है वो इस कानून के तहत आ जाता है। भारत का IT act तो यहाँ तक कहता है कि साहब आप चाहे भारत में हो या ना हो, अगर आपकी सेवाएँ भारत में विद्यमान कंप्यूटर पर उपलब्ध हैं या देखी जा सकती हैं तो आप इस कानून कानून के अधीन हो जाते हैं और आपको इस कानून का पालन करना पड़ता है। Section 79 of the IT act में स्पष्ट कहा गया है कि ये जितने भी सर्विस प्रोवाइडर्स हैं ये ड्यू डिलिजेंस और सावधानी बरतेंगे जब वो अपनी ड्यूटीज का निर्वाह करेंगे।
जी।
केंद्रीय सरकार ने सन 2011 में कुछ रूल्स को नोटिफाई किया जिन्हें हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2011 कहते हैं। उन रूल्स में स्पष्ट तौर पे information technology intermediary guidelines rules 2011 में ये कहा गया और दिशा निर्देश दिया गया कि जितने सर्विस प्रोवाइडर्स होंगे वो अपने प्लेटफॉर्म यूजर्स के लिए टर्म्स एंड कंडीशंस, रूल्स और रेगुलेशंस और बाकी जितने और प्रावधान डालेंगे ताकि वो अपने उपभोक्ताओं को बता सकें कि वो उनके प्लेटफॉर्म का दुरुपयोग ना करें किसी भी गतिविधि के लिए जो कानून के विरुद्ध हो या किसी प्रकार से गैरकानूनी हो। अब ऑब्वियसली ये सब लीगल और स्टैट्यूटरी लाइबिलिटीज और ड्यूटीज तो कानून ने परिभाषित कर दी।
जी।
प्रॉब्लम ये होती है कि अधिकांश से सर्विस प्रोवाइडर्स कहते हैं कि साहब हम लोग तो भारतवर्ष में या, या तुम्हारा दफ्तर नहीं है या जो मेन कंपनी इसको ऑपरेट कर रही है वो अमेरिका में है और उनको आपका कानून को पालन करने में थोड़ी दिक्कत है या समय में थोड़ा बहुत अंतराल आ रहा है।
जी। जी। जी।
मुझे लगता है इस तरह की जो दलील है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी नकारी गई है। चीन ने इसको नकारा है, फ्रांस ने नकारा है और मैं सोचता हूँ कोई ऐसा लॉजिक नहीं है कि भारत भी इसको नकारे, क्यों ना नकारे, बिल्कुल नकारा जाना चाहिए।
जी।
अगर आप इंडिया की मार्केट को टारगेट करना चाहते हैं तब आपको इंडियन कानून का पालन करना पड़ेगा।
जी।
और ये जो Supreme Court ने फटकार दी है ये केवल पुनः से एक एक रीटरेशन है कि साहब आप जल्दी से कर लीजिए, नहीं करेंगे तो जो कानूनी परिस्थितियां आपको सामना करनी पड़ेंगी उसके लिए आप तैयार हो जाए।
जी। जोशना जी, ये गूगल, याहू जिस तरह से विज्ञापन लिंग परीक्षण वाले दिखाते हैं, इसका आप सामाजिक स्तर पे Supreme Court का ये फैसला आया है, उसको कैसे देख रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले तो Supreme Court का ये जो ऑर्डर है, ये एक समाज की बहुत ही बड़ी बुराई को ख़त्म करने की तरफ एक अहम कदम है। अगर हम डेटा देखें तो हमारे देश में सेक्स रेशो बहुत ही कम है और उन्नीस सौ इकसठ से लेके अभी तक भी वो बहुत ही कम रहा है। चाइल्ड सेक्स रेशो इकसठ से अगर आगे की तरफ देखें, उन्नीस सौ इकसठ से आगे की तरफ जितने भी सेंसस हम लोगों के हुए हैं उसमें चाइल्ड सेक्स रेशो ज़्यादा रहा है बनस्पत के सेक्स रेशो के, जिसका मतलब है कि बच्चों में लड़कियों की तादाद ज़्यादा रही है ओवरऑल पॉपुलेशन के कंपैरिजन में। लेकिन 2001 में अगर हम आए और उसका सेंसस देखें तो तब चाइल्ड सेक्स रेशो कम चला गया है, लड़कियां कम हो गई हैं बच्चों में। और उसके बाद 2011 के सेंसस में वो और भी कम हो गए। हमारा सेक्स रेशो आज की डेट में 940 है, लेकिन चाइल्ड सेक्स रेशो सिर्फ 919 है, उन्नीस सौ नौ सौ उन्नीस। ये हुआ है जब से अल्ट्रासाउंड मशीन्स आई हैं, इमेजिंग मशीन्स आई हैं और इस तरह की आईवीएफ टेक्नोलॉजीज़ वगैरह आई हैं। तो ये बहुत ही बड़ी एक समस्या उभर के देश में हुई है, जहाँ पे लड़कियों को पेट में मारा जा रहा है।
जी। जी।
These are murders, they are not less anything less than murders.
ji. जी।
तो इन इस तरह के जो कत्ल चल रही है, कत्ल आम ही है बच्चियों का पेटों में, उसके खिलाफ तो लड़ना पड़ेगा। और उसको लेके चाहे वो गूगल हो चाहे याहू हो, उनकी भी जिम्मेदारी है, सरकार की जिम्मेदारी है, समाज की है, लेकिन कॉरपोरेट्स की भी जिम्मेदारी है कि वो इसको कम करें।
जी।
और Supreme Court ने उसको लेके एक अच्छा कदम उठाया है।
चलिए, मैं आप तीनों से इस फै-, इस फैसले को लेकर इसके तकनीकी और पहलुओं को और समझूंगा, अपने दर्शकों को हम बताएंगे। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे तो बात करेंगे इस केस से जुड़े कुछ और पहलुओं पर।
न्यायालय हमेशा वही फैसला देता है जो सच्चा है।
मैं उसको आदर सम्मान करता हूँ।
Supreme Court के अंतिम फैसले को पूरे भारत की जनता विश्वास के साथ अडॉप्ट करती है।
बड़ा आदमी हो छोटा आदमी हो सबके लिए बराबर है कानून।
सबके लिए एक जैसे है।
ब्रेक के बाद फैसले में आपका फिर से स्वागत है। पवन जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देते हैं, उस पर जोर देते हैं।
जी।
अभी जोशना ने जो बात चर्चा में की उसी को मैं आगे बढ़ाता हूँ। और याहू, गूगल जैसी जो साइट्स हैं वो लिंग परीक्षण को बढ़ावा अप्रत्यक्ष रूप से दे रहे हैं, विज्ञापन जो भी आते हैं उससे वो बचने के लिए अपनी दलील देते हैं। court का कहना है कार्रवाई कीजिए। सरकार का जो एक दलील आती है, एक तर्क आता है सुनने में, वो ये आता है सरकार की ओर से इस मामले में कि अगर हमने ब्लॉक कर दिया तो पूरा कंटेंट ही ब्लॉक हो जाएगा, तो आपको कुछ और चीज़ भी अगर देखनी है तो वो भी आप नहीं देख पाएंगे। तो ये जो तकनीकी में जो कानून उलझ रहा है वो उसे आप थोड़ा सा और स्पष्ट करें।
देखिए, सर्विस प्रोवाइडर्स तो अक्सर कहेंगे हम जितना कर सकते थे हमने कर दिया, उसके बियॉन्ड नहीं कर सकते। लेकिन ये दलील अक्सर यथार्थ में हकीकत से कुछ कदम पीछे होती है। रियलिटी है कि अगर सर्विस प्रोवाइडर्स चाहेंगे तो अपने बहुत से मॉनिटरिंग मैकेनिज्म्स अपने प्लेटफॉर्म्स पर लगा सकते हैं इंश्योर करने के लिए कि इस तरह की एडवर्टीजमेंट्स ना आए। तो पहली बात तो यह है कि भारतवर्ष में हमने कानून तो बना लिया, लेकिन कानून का हम इफेक्टिव पालन नहीं कर रहे हैं।
जी।
अब भारत का सूचना प्रौद्योगिकी कानून ले लीजिए, ये एक मदर लेजिस्लेशन है। भारत का साइबर लॉ कहता है कि अगर भारत के आईटी एक्ट और किसी और कानून में विरोधाभास होगा तो भारत का जो सूचना प्रौद्योगिकी कानून है वो सर्वोप्रिय रहेगा। अगर आपने इतनी सुपर सुप्रीमेसी दे रखी है आईटी एक्ट को, तो उसको हम इफेक्टिवली इंप्लीमेंट क्यों नहीं कर रहे हैं, इसके लिए सवालिया निशान खड़े होते हैं। मुझे लगता है कि अगर ये सर्विस प्रोवाइडर्स नहीं आपकी बात मान रहे, कोई बात नहीं, भारत में सेक्शन 85 है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट सन 2000 में, उसमें स्पष्ट तौर पर केंद्रीय सरकार को ये पावर्स दे रखी हैं कि वो तमाम सारे इन सर्विस प्रोवाइडर्स के विरुद्ध बिल्कुल ऐसी ही कार्रवाई करें जैसे कि अक्यूज्ड। अगर आप देखिए, आपने प्लेटफॉर्म दे दिया और उस प्लेटफॉर्म पर इस तरह की एडवर्टीजमेंट्स आ रही हैं, तो कहीं ना कहीं आप भी उतने ही इक्वल भागीदार हैं, आप कंस्पायर कर रहे हैं, आप बेट कर रहे हैं कमीशन ऑफ एन ऑफेंस को लेकर, तो सर्विस प्रोवाइडर्स के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जा सकती है, फौजदारी मुकदमा दर्ज कराया जा सकता है, इनकी जो टॉप मैनेजमेंट है उनको भी एज एन अक्यूज्ड आप कटघरे में ला सकते हैं।
जी।
प्रॉब्लम यहाँ आती है कि हमारे भारतवर्ष में इस कानून का बहुत इफेक्टिव पालन नहीं हो पा रहा है। कहीं ना कहीं लैक ऑफ पॉलिटिकल विल है, कहीं ना कहीं जितना कानून हमें ये सशक्त बनाता है उतना शायद हम सशक्त बनना नहीं चाहते या उसको इफेक्टिवली इन्फोर्स नहीं करना चाहते।
जी।
वो इन्फोर्स करना शुरू कर दें तो मुझे लगता है काफ़ी हद तक आएगी। और वैसे भी ये बात तो आ, कानून ने परिभाषित कर दे, दे रखी है कि आपकी ये ड्यूटी है एज अ सर्विस प्रोवाइडर कि अपने नेटवर्क पर आप कुछ ऐसी चीज़ प्रदर्शित नहीं करेंगे, ट्रांसमिट नहीं करेंगे, प्रकाशित नहीं करेंगे जो कानून का उल्लंघन करती है। और कौन डिटरमिन करेगा? ये सर्विस प्रोवाइडर डिटरमिन करेगा। यहाँ तक कि अब उच्चतम न्यायालय ने श्रेया सिंघल बनाम यूनियन ऑफ इंडिया में यह भी स्पष्ट कह दिया है कि अगर आपको जब जब अदालत आपको दिशा निर्देश देती है कि कुछ चीज़ हटाइए, तब आप बिल्कुल ड्यूटी बद्ध हो जाते हैं कि आप उसको रिमूव करेंगे, और अगर आप नहीं रिमूव करेंगे तो आप पर क्रिमिनल कार्रवाई की जा सकती है, आपके ऊपर हर्जाना लगाया जा सकता है। तो मुझे लगता है कि प्रावधान तो है, कहीं ना कहीं ये जो लैक ऑफ पॉलिटिकल विल आ रही है सर्विस प्रोवाइडर्स की, वो इसलिए आ रही है क्योंकि उन्हें लगता है कानून ढीला ढाला है, चलिए आज इस कानून को आए 16 साल हो गए, कुछ कार्रवाई नहीं हुई, हम कोशिश करते हैं कि हम इसको और ढीला आगे खींचते रहें ताकि कार्रवाई ना हो।
जी जी मनोज जी, सर्विस प्रोवाइडर ये दलील देते हैं, बहुत ज़ोर शोर से देते हैं और एक तरह से बचने की कोशिश करते हैं दलील दे के कि साहब अगर आपने दबाव बनाया और हमने इसको ब्लॉक, आपने ब्लॉक करवाया या किया आपने, तो इससे सारा कंटेंट ही ब्लॉक हो जाएगा। पवन जी ने तो इसके तकनीकी पहलू हमें समझाए। ऐसी स्थिति में जब Supreme Court फटकार लगा रहा है, केंद्र से कह रहा है भाई इनको रोको, और क्या रास्ता बचता है?
देखिए, जो भी इस तरह के कंटेंट होते हैं, पार्टिकुलर वर्ड होते हैं, जैसे pre natal pre natal sex determination या फोएटस डिटर्मिनेशन या डिटर्मिनेशन थ्रू सोनोग्राफी, इस तरह के जो भी इस तरह के वर्ड वाले कंटेंट हैं उसको पार्टिकुलरली ब्लॉक किया जाना चाहिए। इवन दो कि सारा कंटेंट ही उनका ब्लॉक हो जाए चाहे इसके लिए, क्योंकि इससे इसका, इस कानून का गलत दुरुपयोग हो रहा है। P C P N D T act जो है 1994 में इंडिया में आया और 1994 में इनैक्ट होने के बाद से बहुत सारी इसमें ढिलाई बरती गई इसके इन्फोर्समेंट में सरकारों द्वारा, राज्य सरकारों द्वारा और केंद्र सरकार द्वारा भी। फिर 2003 में Supreme Court ने अपने एक फैसले में, जहाँ पे ये जो मैथ्यू सैमुअल जॉर्ज हैं, ये जो पिटिशनर हैं इस केस में, उन्होंने वो पहले भी वो पिटिशनर नंबर थ्री थे उस केस में। 2003 में Supreme Court ने अपने उस फैसले में एक गाइडलाइन दिया सभी स्टेट गवर्नमेंट्स और सेंट्रल गवर्नमेंट को कि कैसे इन्फोर्स करें इस एक्ट को और एक हर जगह एडवाइजरी बोर्ड बनाए। लेकिन उसके बावजूद भी अभी तक जो है इस एक्ट के तहत ज़्यादा क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन नहीं हुए हैं इंडिया में और ना इससे ज़्यादा इसके लोग पकड़े गए हैं, जबकि खुलेआम इस तरह के आप चले जाएंगे बाहर राज्य सरकारों में, राज्य में, तो खुलेआम इस कानून का उल्लंघन करके सेक्स डिटर्मिनेशन किया जाता है।
जी।
उसी तरह से सेक्शन 22 का वायलेशन करके इसके इसके सेक्स डिटर्मिनेशन के जो ऐड हैं वो पब्लिश किए जाते थे वेबसाइट पे, जिसके लिए 2008 में ये पीआईएल फाइल किया गया मैथ्यू सैमुअल जॉर्ज के द्वारा, और उसके बाद इस के फैसले में 2015 में जाके Supreme Court ने इंटरिम ऑर्डर दिया। उसके बावजूद भी Supreme Court के इंटरिम ऑर्डर के बावजूद भी इन लोगों ने इसको बैन नहीं लगाया। इंटरमीडिएट के नाम पे जो ये पवन दुग्गल साहब ने डिफाइन किया है कि जो उनके मध्यवर्तीय थे वो उस पर रोक नहीं लगा पा रहे थे। अब Supreme Court ने दोबारा 5 जुलाई 2016 के फैसले में कहा है ऑर्डर में कि आप पूरी तरह आए आपके मध्यवर्तीय हों या कोई हो, आप उसके पूरे कंटेंट को डिटरमाइन करके जो भी इस एक्ट का वायलेटिव वर्ड है, चाहे एक वर्ड भी आता हो, उसको पूरी तरह ब्लॉक करें, चाहे कंटेंट भी ब्लॉक हो जाता है।
जी। हाँ, जोशना, मेरा सवाल आपसे है। आपने हमारे जो साइबर एक्सपर्ट हैं पवन दुग्गल जी को भी सुना, जो हमारे कानूनी जानकार हैं Supreme Court के वकील हैं मनोज जी, इनको भी सुना। मेरा सवाल आपसे है कि एक समय लिंग अनुपात परीक्षण के जो केंद्र थे उन पे सरकार ने सख्ती करी, रोका, नियम कायदे कानून सब बनाए। अब जो वेबसाइट के जरिए एक्सेस सबके पास है, वेबसाइट का, मोबाइल का एक्सेस हो चुका है, ऐसी स्थिति में ये जो प्रॉब्लम खड़ी हो रही है एक महिला के नज़रिए से, आप इसे कैसे?
देखिए, पहली बात तो ये है कि हालांकि सरकार ने ये एक्ट बनाया और बीच-बीच में हम सुनते रहते हैं कि काफ़ी कुछ इन क्लिनिक्स को बंद किया जा रहा है, लोगों को पकड़ा जा रहा है, लेकिन एक बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीके से ये फिर भी जो छोटे शहर है कम से कम वहाँ पे ये चीज़ काम नहीं कर रही है। हम देखेंगे कि अभी भी अगर हम लोग ट्रैवल करें तो रास्ते में कहीं ना कहीं हाईवे पे एक वो दिख जाता है ऐड जहाँ पे एक तरह से बताया जाता है कि आप आके यहाँ पे टेस्ट करवा सकते हैं, हम लोग करने को तैयार हैं।
जी।
तो वो प्रॉब्लम अभी भी है। दूसरी बात कि ज़्यादातर अगर हम इन वेबसाइट्स पे जाएं, गूगल और याहू पे, ये जो एड्स आ रहे हैं ये बाहर के देशों के भी बहुत आ रहे हैं। सिर्फ भारत के ही नहीं, यहाँ के लिए एक्चुअली करना शायद थोड़ा सा मुश्किल हो गया, लेकिन बाहर के देशों के आते सबसे बड़ी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि उसमें एड्स आ रहे हैं कि हम आपको किट भेज सकते हैं आपके घर पे। अब चाहे वो अमेरिका से किट आए, चाहे अरब देशों से किट आ रही हो, लेकिन वो देश में पहुँच तो रही है। तो इन चीज़ों को सरकार बिल्कुल ब्लॉक कर सकती है। ये जो पूरी बात है कि इसको नहीं रोका जा सकता है क्योंकि कुछ आ, हम लोग तकनीकी प्रॉब्लम्स के कारण कैसे करेंगे, लेकिन इसको फिर भी रोका जा सकता है क्योंकि जो बाहर की वेबसाइट्स अपने आप को यहाँ पे लाके एडवर्टाइज़ करने की कोशिश कर रही हैं, उनको बिल्कुल रोका जा सकता है। उन किट्स को जो सेक्स डिटरमिन करने की कोशिश कर रहे हों लिंग परीक्षण के लिए, उनको रोका जा सकता है। तो ये हो सकता है वही जो, लेकिन जैसे दुग्गल सर ने कहा कि पॉलिटिकल will की भी बात है, सिर्फ बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ बोलने से नहीं होगा, सच में क्या-क्या मुश्किलें हैं, कॉरपोरेट्स का सामना करना पड़ेगा सरकार को, ये बहुत बड़े कॉरपोरेट्स इन लोगों की दुनिया में काफ़ी वो है। जहाँ तक मैं कहूँ कि महिलाओं के लिए ये क्या है, आप देख रहे हैं जैसे मैंने बताया कि लड़कियों की तादाद देश में कम हो रही है और ऐसा नहीं है कि हम लोग प्रॉब्लम्स फेस नहीं कर रहे हैं।
जी।
आप हरियाणा में जाके देखिए, हरियाणा वो प्रदेश है जहाँ पे सबसे अ, अ, मतलब सेक्स रेशियो सबसे कम है, लिंग अनुपात सबसे कम है। अ, शादी करने के लिए लड़कियाँ नहीं मिल रही हैं, इसलिए आप बिहार के गरीब प्रदेशों से लड़कियाँ ला रहे हैं और उसी एक लड़की से घर के तीनों लड़के शादी कर रहे हैं कुछ केसेस में। मतलब इट्स रियली बैड कि जहाँ पे पिताजी और बच्चे तीनों ही मिलके एक ही लड़की के साथ शादी के बाद जो भी उन्हें करना होता है वो करते हैं। तो ये बहुत बड़ी समस्या समाज में बन के उभर रही है, इसको लेके कुछ करना ही पड़ेगा और उसके लिए गूगल वगैरह को भी बोलना पड़ेगा कि आप ये सब नहीं कर सकते।
जी।
बात सिर्फ लॉ के वायलेशन की नहीं है, लेकिन एक सामाजिक रूप में जिस तरह से एक मुद्दा बन के हमारे सामने खड़ा है, एक बहुत ही विशाल प्रॉब्लम वाला मुद्दा कि जहाँ पे आपके पास लड़कियाँ कम होती जा रही हैं एक देश में, वहाँ पे इन सबको लेके सरकार को क्रैकडाउन करना ही पड़ेगा, ढूँढने पड़ेंगे तरीके।
जी।
बाकी देशों ने भी तो किया है, वहाँ पे भी तो तकनीकी वो होंगी।
कुछ पवन जी, तकनीकी बात आपने समझाई हमें, सामाजिक स्तर पे किस तरह से इसको, जैसे जोशना कह रही थी, आप इसे कैसे देखते हैं?
देखिए, इन सब
क्योंकि आप बता रहे हैं कि तकनीकी स्तर पे कानून भी हैं और रोक सकते हैं, आ, मनोज जी ने भी बताया, लेकिन अंकुश नहीं लग रहा है।
तो अंकुश लगाने के लिए तो दो बातें हो सकती हैं, या तो आप सेल्फ रिस्ट्रेंट की बात करें, सेल्फ रेगुलेशन की बात करें। अब या तो उच्चतम न्यायालय की जो फटकार है, हो सकता है अब एक फाइनल वार्निंग के तौर पर इन सर्विस प्रोवाइडर्स के सामने आ सकती है और शायद उनको प्रोपेल कर सकती है कि वो सेल्फ रेगुलेट करें, खुद अपने आप अपने लेवल पर इस चीज़ें ना करें। और दूसरी बात है कि कहीं ना कहीं आपको इस बात की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी कि as a social service provider जब आप अपनी नेटवर्क पर सर्विसेज प्रदान कर रहे हैं, उसका सीधा प्रभाव समाज पर पड़ रहा है। और समाज पर अगर दुरुपयोग दुर, दुष्प्रभाव पड़ेंगे, अगर कहीं ना कहीं नकारात्मक रूप से लोगों की मानसिकता प्रभावित होगी, तब कहीं ना कहीं आपकी जिम्मेवार होंगे। और दूसरी बात है कि अगर आप कानून का बात नहीं मानना चाहते तो कोई बात नहीं, उच्चतम न्यायालय के पास बहुत सारी ऐसी पावर्स हैं कि वो इन्फोर्स कर सकती हैं कि इस कानून का पालन हो।
चलिए, नहीं चलिए पवन जी, Supreme Court का जो फैसला है, जो फटकार लगाई, उससे निश्चित रूप से एक असर पड़ेगा। और प्रधानमंत्री ने जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात जोर दिया है, उसे भी एक नई ताकत मिलेगी। तो आज फैसले में बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए केस और उसके फैसले को लेकर। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।